मुम्रा बाइपास को लेकर राज्य महाराश्टर के नगर विकास मंत्री व पालक मंत्री एकनाच चिंदे के बेटे सांसच श्रिकान चिंदे ने क्या कहा? मैं अफराहिम मीर आज का महानगर में आपका स्वागत है 24 दिसंबर 2020 गुरुवार की दोपहर में जब थाने बेलापूर एलिवेटेड मार्ग का नगर विकास मंत्री व पालक मंत्री एकनाच चिंदे के हातों विसफोटक करके उदगाटन किया गया उस समय MMRD के अधिकारी वो कारे करता उस स्थल पर उपस्तित थे उनके साथ साथ कलियान लोगसबा के सांसत श्रीकान शिंदे भी वहां मवजूद थे क्योंके कलवा मुम्रा विगधान सबाक्षेत्र भी उनी के लोगसबाक्षेत्र में आता है यहाँ पर उनकी उपस्तिती में हमारे सववादाता शेक शाहिद ने मुम्रा बाइपास की बिगड़ती हालत को ध्यान में रखकर कलियान लोकसभा सांसच श्रीकान शिंदे से बाचीत की बाइपास पर दुरगटनाओं के कारण, ट्राफिक जाम के कारण, वहनों के पाएट तूट जाने के कारण हमारे सववादाता ने सांसच श्रीकान शिंदे से कुछ सवालात किये क्या जवाद दिये कलियान लोकसभा सांसच श्रीकान शिंदे ने देखी मुम्रा बाइपास पे लगातार गाड़ियों के पाटे तूट रहे और खड़े बने वे ट्राफिक वीबाग इग्दम परेशार पी डबलुड को कहां गया है कि यह जो खड़े मुम्रा बाइपास पे बने हुए उनको जलसे जल्द बुझा है जिससे आने वाले समय में और दुरगटनाई इस मुम्रा बाइपास पर गटे ने पी डबलुड का केना यह उनके पास फंड ही नहीं है वो बराबर उसको हमारे इदर के ट्राफिक वीबाद और हमारे पुलिस वीबाद के लोग काफी परेशान है उस मसले को लेके और आभी बहुत बड़ा सार आहली में यह दो तिन दिन का बहुत बड़ा हाक्सा होते वे बचा है काफी लोगों की जान जाते हैं आप अब देखो कि मुम्रा बा आप रोक सकते हैं तो आप मुम्रा वास्यों के लिए बहुत बड़ी मदद देखें यह थी हमारी मुम्रा बाइपास की बिगड़ती दुर्दशा को देखते हुए हमारे समवादाता ने कलियान लोगसभा सांसत श्रीकान सिंदे से की गई बाचीत की जानकारी ऐसी खबरो के लिए देखते रहिए आज का महनगर हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी धबाईए